2007 में इन्होंने एक ऐसा डिसीजन लिया जिसकी वजह से ndtv का बुरा टाइम चालू हो गया। अडानी ग्रुप ndtv को खरीदना क्यों चाहता है? क्या रीजन है कि ये जितने बड़े जाइंट्स हैं मीडिया इंडस्ट्री में क्यों घुसना चाहते हैं? इसके बारे में पता लगाया गया तो ये निकली मुकेश अंबानी की। अगर अडानी आके जबरदस्ती प्रो गवर्नमेंट बनाने की कोशिश भी करेगा तो उससे ndtv की ऑडियंस भक्त नहीं बन जाएगी। ऐसा नहीं था कि ndtv के फाउंडर्स को अचानक से झटका लगा इस बात का, ये चीज इनको 2009 से ही पता थी। स्टेज के ऊपर अंबानी के नाम के कसीदे पड़े गए और ये सारी चीजें ऑनलाइन अभी भी अवेलेबल हैं। ndtv की असली ओनरशिप है किसके पास? यही रीजन था कि प्रणय और radhika roy ने इस डील के बारे में किसी को नहीं बताया। अपने इन्वेस्टर जिन्होंने पैसा लगाया था उनसे भी इन्होंने झूठ बोला। ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि हम इन पैसे वाले अडानियों के सामने नहीं झुकेंगे। It's a joke. देखिए, इस 23 अगस्त को अडानी ग्रुप ने एक प्रेस रिलीज करके अनाउंस कर दिया है कि न्यू दिल्ली टेलीविजन लिमिटेड यानी कि ndtv, इस company की 29.18% की जो shareholding है अब अडानी ग्रुप के पास आ गई है। और इस पे ndtv कह रहा है कि इन्होंने ये सब धोखे से किया है। तो अब क्वेश्चन ये है कि अडानी ग्रुप ने ये जो स्टेटमेंट दिया है इसका मतलब क्या है, और क्या सच में ऐसा पॉसिबल है कि किसी company की मर्जी के बिना उसके शेयर्स कोई भी बड़ी company खरीद सकती है? और उससे भी बड़ा क्वेश्चन ये है कि ये जो अडानी है, अंबानी है, ये जो न्यूज मीडिया company है इसमें क्यों घुस रहे हैं? तो इन सारी चीजों को डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिए, पहली चीज तो ये पता करनी होगी कि ndtv जो company है उसमें किसके पास कितने शेयर्स हैं, ताकि ये समझ में आ सके कि अडानी ग्रुप ने किसके शेयर्स अपने नाम कर लिए हैं जिसकी वजह से इतना इशू हुआ है। देखिए, टोटल शेयर्स ndtv के 6 करोड़ 44 लाख के करीब हैं, जिसमें से 16.32% शेयर्स radhika roy के पास हैं और 15.94% शेयर्स इनके हस्बैंड prannoy roy के पास हैं, और ये इनकी इंडिविजुअल हिस्सेदारी है ndtv के अंदर। तो क्या ndtv जो company है उस company में इन दोनों हस्बैंड वाइफ्स के बस इतने ही शेयर्स हैं? तो देखिए, ऐसा नहीं है, एक अलग रास्ते से भी इन्होंने ndtv के शेयर्स अपने नाम किए हैं। इन्होंने एक company डाली आरआरपीआर, आरआर से radhika roy और पीआर से prannoy roy। ये जो company है आरआरपीआर, इस company के मालिक सिर्फ और सिर्फ प्रणय और radhika roy हैं, और इस company के थ्रू इन्होंने ndtv के 29.18% शेयर्स और अपने पास रखे हैं। अब आप कहोगे कि ये अलग से company क्यों डाली इन्होंने, सारे के सारे शेयर्स इन्होंने डायरेक्टली अपने पास क्यों नहीं रखे? तो देखिए, इसके अलग-अलग एडवांटेजेस होते हैं, वो अभी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी के लिए बस आप इतना याद कर लीजिए, ये जो आरआरपीआर company है इसके जो शेयर्स हैं इस पूरी कंट्रोवर्सी की जड़ यही है। और ये जो 28.81% अदर शेयर्स हैं ये पब्लिक के शेयर्स हैं जो कि शेयर मार्केट में लिस्टेड हैं। मतलब कि आपके और हमारे जैसे लोग शेयर मार्केट में जाके अपने डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट से इन शेयर्स को खरीद और बेच सकते हैं। सिर्फ इतने परसेंट शेयर्स ही पब्लिक खरीद और बेच सकती है शेयर मार्केट से। बाकी जो फाउंडर्स और इन्वेस्टर्स के पास शेयर्स होते हैं जो शेयर मार्केट में लिस्टेड नहीं है, उनको खरीदने और बेचने के लिए अलग से रूल्स होते हैं जो कि SEBI सेट करता है। और ये जो 9.75% शेयर्स LTS investment fund limited के हैं, ये एक बाहर की company है जिसने इंडिया के अंदर अडानी ग्रुप में बहुत सारा पैसा लगा रखा है।
उसके हैं ये। अभी ये जो करंट इशू चल रहा है उसमें ये एलटीएस company बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है, वो अभी आपको आगे पता चल जाएगा। तो एक तरह से देखा जाए तो जो टोटल शेयर्स ndtv के अंदर प्रणय और राधिका रॉय के हैं वो है 61.44%, 16.32% radhika roy के हैं, 15.94% prannoy roy के हैं और 29.18% आरआरपीआर के हैं, जो कि ये भी रॉयस के ही हैं, जो इन्होंने दूसरे तरीके से company डाल के लिए हैं। देखिए आगे जहां जहां पे मैं रॉयस बोलूंगा आप समझ जाइएगा कि मैं राधिका और prannoy roy की बात कर रहा हूं। 61.44% शेयर्स बहुत ही बड़ा नंबर होता है, इसलिए ndtv का पूरा कंट्रोल इस रॉय फैमिली के हाथ में है और होना भी चाहिए क्योंकि इन्होंने ndtv की शुरुआत 1988 में की थी। उस टाइम पे प्राइवेट कंपनियों को अलाउड नहीं था न्यूज ब्रॉडकास्ट करना इंडिया के अंदर, तो ये पहला इंडिया का न्यूज चैनल था जिसने दूरदर्शन के साथ कोलैबोरेट करके इंटरनेशनल शो लॉन्च किया था। ये पहला चैनल था जिसने ऐसा चैनल लॉन्च किया था जिसपे 24 घंटे न्यूज चलती थी और ये पहला न्यूज चैनल था जो स्टॉक मार्केट पे सबसे पहले लिस्ट हुआ था इंडिया के अंदर। उस टाइम पे जितनी सक्सेस ndtv को मिली थी उतनी किसी चैनल को नहीं मिली थी। ndtv ने उस टाइम पे ऐसे लोगों को हायर किया था जिनकी फैमिली दिल्ली के पावर सर्कल्स को बिलोंग करती थी और इसका ndtv को काफी फायदा मिला। दूरदर्शन के डायरेक्टर जनरल भास्कर घोष के दामाद और फेमस क्रिकेटर दिलीप सरदेसाई जी के बेटे राजीव सरदेसाई को हायर किया गया। बीजेपी के सीनियर मेंबर मनोरंजन गोस्वामी जी के बेटे और यूनियन लॉ मिनिस्टर दिनेश जी के भतीजे अर्नब गोस्वामी को हायर किया गया। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के editor in chief M K Razdan की बेटी निधि राजदान को भी हायर किया गया। प्रभा दत्त जी जो उस टाइम पे बहुत ही बड़ी जर्नलिस्ट थी, इनकी बेटी बरखा दत्त को भी हायर किया गया। मेंबर ऑफ प्लानिंग कमीशन और India's high commissioner of South Africa Devaki Jain ji के बेटे श्रीनिवासन जैन, इनको हायर किया गया। उस पर्टिकुलर टाइम पे ndtv की पावर का पता आप इस बात से लगा सकते हो कि स्टार के साथ इनका एक इवेंट लॉन्च हुआ था फरवरी 1998 में, वो प्राइम मिनिस्टर इंद्र कुमार गुजराल के घर सेवन आरसीआर पे हुआ था। 2007 से पहले ndtv एकदम पीक पे था, लेकिन 2007 में इन्होंने एक ऐसा डिसीजन लिया जिसकी वजह से ndtv का बुरा टाइम चालू हो गया। इनफैक्ट आप ये भी कह सकते हो कि ndtv की हिस्ट्री का अब तक का सबसे वर्स्ट डिसीजन था वो। 2007 में ndtv के फाउंडर्स प्रणय और राधिका रॉय ने अपनी company के शेयर्स बायबैक करने का सोचा। अब आप कहोगे कि ये बायबैक क्या होता है? देखिए, जब कंपनीज को पैसे की जरूरत होती है तो वो अपने शेयर्स यानी कि हिस्सेदारी देके उसके बदले में लोगों से पैसे उठाती हैं, और जब कंपनीज के पास पैसे होते हैं और मार्केट में उनके शेयर्स के जो दाम होते हैं वो कम चल रहे होते हैं तो उन दिए हुए शेयर्स को वो वापस खरीद लेती हैं और इस पूरे प्रोसेस को बायबैक कहते हैं, जब कंपनीज अपने शेयर्स वापस खरीद लेती हैं। इन्होंने जो बायबैक किया वो किया जीए ग्लोबल इन्वेस्टमेंट के साथ। जीए ग्लोबल इन्वेस्टमेंट के पास ndtv के 7.73% शेयर्स थे और प्रणय और राधिका रॉय ने इस company के शेयर्स बायबैक करने का प्लान किया। उस टाइम पे ndtv का एक शेयर का दाम चार सौ रुपए था, लेकिन प्रणय और राधिका रॉय ने 436 रुपए का ऑफर दिया जीए ग्लोबल को। राधिका और prannoy roy ने ये जो बायबैक का डिसीजन लिया था इसके लिए काफी पैसे की जरूरत थी, तो ये जो पैसा था ये इन्होंने अपनी जेब से नहीं दिया था बल्कि लोन लिया था एक फाइनेंशियल सर्विसेज से जिसका नाम था इंडियन बुल्स फाइनेंशियल सर्विसेज।
इंडियन बुल्स से इन्होंने जुलाई 2008 में 501 करोड़ का लोन लिया। देखिए, अभी यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत होना तब स्टार्ट होती है जब ये लोग शेयर्स खरीद लेते हैं और जैसे ये लोग शेयर्स खरीदते हैं यूएस में फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाता है और उस टाइम पे इसकी वजह से दुनिया भर के मार्केट को बहुत बड़ा झटका लगा था। उसका इंपैक्ट इंडिया पे भी आया, स्टॉक मार्केट एकदम डाउन चला गया। जो स्टॉक रॉयज ने 439 में खरीदा था उसकी वैल्यू सीधे सौ रुपए हो गई थी। ये बहुत बड़ा नुकसान था इनके लिए। राधिका और prannoy roy ने जो लोन लिया था बायबैक के लिए इंडियन बुल से, अब उसको वापस करना बहुत ही मुश्किल था क्योंकि मार्केट बहुत ज्यादा नीचे जा रहा था। उस लोन को वापस करने का प्रेशर जब ज्यादा होने लगा तो इंडियन बुल्स का जो लोन था उसको चुकाने के लिए रॉयज ने आईसीआईसीआई से 375 करोड़ का फिर से लोन लिया और लोन भी इनको सस्ते में नहीं मिला, 19% के एनुअल इंटरेस्ट रेट पे इनको ये लोन मिला। रॉयज को अपने शेयर्स भी गिरवी रखने पड़े। रॉयज ये जितने भी लोन ले रहे थे ये सब आरआरपीआर के शेयर्स गिरवी रख के ले रहे थे, अपने जो पर्सनल शेयर्स थे इनके ये उसको नहीं छेड़ रहे थे। अभी भी जो करंट situation है उसमें भी इनके पर्सनल जो शेयर्स हैं वो सेफ हैं, खाली आरआरपीआर वाले जो शेयर्स हैं वो फंसे हैं, वो भी आपको आगे समझ में आ जाएगा। ndtv की हालत उस टाइम पे बहुत ज्यादा खराब होने लगी थी। ndtv ने कई एंटरटेनमेंट चैनल भी स्टार्ट किए, कई एक्सपेरिमेंट भी किए प्रॉफिट बढ़ाने के लिए, लेकिन सारे लॉस में चले गए। 2008 में ndtv को लगभग 250 लोगों को फायर करना पड़ा। ये ndtv की वन फिफ्थ वर्कफोर्स की स्ट्रेंथ थी। और इसी बीच आईसीआईसीआई का जो लोन चुकाना था उसका टाइम आ गया था, तो इन लोगों ने फिर से लोन लिया, 403.85 करोड़ का लोन इन्होंने दोबारा लिया और वो लिया इन्होंने Vishwa Pradhan commercial private limited VCPL से। ये नाम आप याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, इसको मैं आगे कई बार लूंगा। वीसीपीएल ने जब रॉयस को लोन दिया तो इन्होंने कोई सिक्योरिटी नहीं ली, किसी भी तरीके का कोई इंटरेस्ट नहीं लिया, एक रुपए तक का इंटरेस्ट नहीं लिया इनसे। बस उसके बदले में वीसीपीएल ने रॉयस से यह कहा कि आपकी जो company है आरआरपीआर, जिसके पास ndtv के 29.18% शेयर्स हैं, इस company के 99.9% की इक्विटी वारंट्स आप हमें दे देना। अब आप कहोगे कि ये इक्विटी वारंट्स क्या होते हैं? देखिए, वारंट का मतलब ये हुआ कि ये जो शेयर्स हैं ये हम अभी नहीं ले रहे हैं, लेकिन आगे अगर जरूरत पड़ेगी तो ले सकते हैं, और इस प्रॉमिस के बदले में वारंट इशू कर दिया जाता है। शॉर्ट में अगर मैं आपको समझाऊं तो इतना समझ लीजिए कि वीसीपीएल ने ndtv के 29.18% शेयर्स गिरवी रख लिए थे और ये जो वारंट इन्होंने लिया था इसके साथ साथ वीसीपीएल ने इसमें कुछ चीजें और ऐड कर दी थी। पहली चीज ये थी कि भले ही आप लोन चुका दो, लेकिन इसके बाद भी अगर हम चाहें तो आपकी जो company है आरआरपीआर, इसके 99.9% शेयर्स कभी भी खरीद सकते हैं और इससे रॉयस को भी कोई दिक्कत नहीं हुई, उन्होंने साइन कर दिया इस एग्रीमेंट पे। अब दूसरी चीज, वीसीपीएल ने आरआरपीआर के इफेक्टिव कंट्रोल ले लिए, मतलब कि company कैसे चलेगी, डिसीजन कौन लेगा, ये सब वीसीपीएल डिसाइड करेगा। आरआरपीआर के जो तीन डायरेक्टर थे उनको भी वीसीपीएल ने ही खुद डिसाइड करके रखा था। वीसीपीएल ने यह भी शर्त रखी थी कि इस company की कोई भी इक्विटी सेल या फिर रेज नहीं करी जा सकती, बैंकरप्सी फाइल नहीं करी जा सकती, वीसीपीएल की परमिशन के बिना ऐसा कुछ भी आरआरपीआर नहीं कर सकता जिससे आरआरपीआर की शेयर होल्डिंग पे इफेक्ट हो। देखिए 2009 में जब प्रणय और radhika roy ने इस एग्रीमेंट पे साइन करा था तो ये उसी दिन डिसाइड हो गया था कि आरआरपीआर को आगे चल के बिकना है, इसको कोई नहीं रोक सकता। और ये चीज खुद प्रणय और radhika roy को भी पता थी। और आरआरपीआर का बिकने का मतलब ये था कि ndtv का कंट्रोल किसी और के हाथ में चले जाना, क्योंकि 29.18 परसेंटेज बहुत बड़ी परसेंटेज होती है और आगे चल के adani ग्रुप ने भी इसी चीज का फायदा उठाया। अब मार्केट में इस चीज का पता चलता कि ndtv इस तरीके से डील करके आया तो इसका बहुत ज्यादा नुकसान होता, ndtv के शेयर्स नीचे भी जा सकते थे। यही रीजन था कि प्रणय और radhika roy ने इस डील के बारे में किसी को नहीं बताया। अपने इन्वेस्टर जिन्होंने पैसा लगाया था उनसे भी इन्होंने झूठ बोला कि आरआरपीआर के जो वारंट्स हैं ये वीसीपीएल को दे आए हैं। और ये जो चीज ndtv के फाउंडर्स ने करी थी ये SEBI के रूल्स के खिलाफ था। इस चीज को लेके ndtv के फाउंडर्स पे सीबीआई और SEBI की इंक्वायरी भी बैठी। देखिए शॉर्ट में एक बार मैं आपको फिर से पूरा बता देता हूं, यही एक चीज है जो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है इस पूरी वीडियो में, उसके बाद आपको पूरी डील समझ में आ जाएगी। ndtv के 100% शेयर्स में से 16.32% शेयर्स radhika roy के पास थे और 15.94% शेयर्स prannoy roy के पास थे। बाकी 29.18% शेयर जो ndtv के थे वो इन्होंने आरआरपीआर के थ्रू ले लिए थे। ऐसा करके इन दोनों की अगर हम परसेंटेज काउंट करें ndtv के अंदर तो 61.45% बैठती है और बाकी के जो 28.81% और 9.75% थे वो इन्होंने शेयर मार्केट और प्राइवेट कंपनी से जो इन्वेस्टमेंट उठाई थी उसके थे। इसके बाद इन्होंने आरआरपीआर के शेयर्स गिरवी रख के इंडियन बुल से लोन उठाया। उसी इंडियन बुल का लोन देने के लिए इन्होंने आईसीआईसीआई से लोन उठाया और आईसीआईसीआई का लोन देने के लिए पूरी आरआरपीआर कंपनी के शेयर्स वीसीपीएल को वारंट के थ्रू दे दिए गए थे और इनडायरेक्टली ndtv में वीसीपीएल करता धरता बन गया था। अब लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये जो वीसीपीएल कंपनी है ये आखिर है किसकी, ताकि ये समझ पाए हम लोग कि ndtv की असली ओनरशिप है किसके पास। देखिए जब इस कंपनी की इंक्वायरी हुई तो पता चला कि ये एक शेल कंपनी की तरह एक्ट कर रही है। देखिए शेल कंपनी वो कंपनी होती है जिसको बनाया किसी और काम के लिए जाता है लेकिन वो छुप के काम कुछ और कर रही होती है। ये जो वीसीपीएल कंपनी है जब इसके बारे में पता लगाया गया तो ये निकली मुकेश अंबानी की। अभी करंट situation की बात करें तो इतना हल्ला हो रहा है कि इसका कंट्रोल adani के हाथ में जा रहा है, लेकिन इतने सालों से इसका कंट्रोल अंबानी के हाथ में था। अब कैसे था ये मैं आपको समझाता हूं। देखिए वीसीपीएल ने जो लोन दिया था प्रणय और radhika roy को, ये खुद वीसीपीएल ने नहीं दिया था बल्कि वीसीपीएल ने एक कंपनी है शिनैनो रिटेल, इससे लेके दिया था। और शिनैनो रिटेल ने भी बिना किसी सिक्योरिटी बिना किसी इंटरेस्ट के वीसीपीएल को लोन दे दिया था। और वो भी तब दिया था जब वीसीपीएल एक ऐसी कंपनी थी जो उसी साल खुली थी, उसका कोई पुराना ट्रांजैक्शन नहीं था, कोई रिकॉर्ड नहीं था, इस कंपनी के पास कोई एसेट नहीं थे। अब जब शिनैनो रिटेल के बारे में पता किया गया तो पता चला कि ये जो लोन दिया था वीसीपीएल को शिनैनो रिटेल ने, शिनैनो रिटेल ने भी ये पैसा खुद नहीं दिया था। ये पैसा शिनैनो रिटेल ने Reliance industry investment and holding limited से लेके दिया था, जो रिलायंस ग्रुप का पार्ट है। और आप सब जानते हैं कि ये मुकेश अंबानी की कंपनी है। अब आप ये भी कह सकते हो कि ndtv बेचारे इनको क्या पता है इन सब चीज़ों के बारे में, हो सकता है इनके साथ गेम खेल लिया हो, अभी adani गेम खेल रहा है, हो सकता है उससे पहले अंबानी ने गेम खेल लिया हो। देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं था।
NDTV के फाउंडर प्रणय और radhika roy को बहुत अच्छे से पता था इनकी company का कंट्रोल अंबानी के हाथ में जा रहा है। जब ये लोन राधिका और prannoy roy ने वीसीपीएल से लिया था तो इसका जो एग्रीमेंट हुआ था उस पर जो साइन हुए थे वो NDTV यानी कि आरआरपीआर की तरफ से राधिका और prannoy roy ने किए थे और वहीं पे वीसीपीएल की तरफ से के आर राजा ने साइन किए थे। ये के आर राजा रिलायंस के टॉप मैनेजमेंट के एम्प्लॉय थे उस टाइम के, और ये चीज NDTV के फाउंडर्स को बहुत ही अच्छे से पता थी कि NDTV ये किसके हाथों में दे रहे हैं। और जिस टाइम पे ये डील हो रही थी, आप कोइंसिडेंस भी देखिएगा, उसी ईयर के पास में NDTV ने मुकेश अंबानी को अपने प्लेटफॉर्म पे बुला के सम्मानित किया, स्टेज के ऊपर अंबानी के नाम के कसीदे पढ़े गए और ये सारी चीज़ें ऑनलाइन अभी भी अवेलेबल हैं। उस टाइम पे business leader of the year का अवार्ड दिया था NDTV ने मुकेश अंबानी को। और यही नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के रिकॉर्ड में क्लियरली ये चीज़ मेंशन है कि जब ये सारे ट्रांजैक्शंस हो रहे थे तो ये सारी कंपनियां आपस में कनेक्टेड थीं, लेकिन एक्ट ऐसे कर रही थी कि जैसे अलग-अलग हों। वीसीपीएल को शिनानो ओन करती थी, इनफैक्ट इन दोनों के जो company के एड्रेस थे वो दोनों सेम थे। और वीसीपीएल के जो डायरेक्टर थे, जो वीसीपीएल को समझाते थे, वो भी रिलायंस इंडिया लिमिटेड के सीनियर डायरेक्टर थे। देखिए, जिस तरीके से अभी तक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि हम इन पैसे वाले अडानियों के सामने नहीं झुकेंगे, इट्स अ जोक। इतने टाइम से जब अंबानी की छत्र छाया में कोई दिक्कत नहीं हुई तो अडानी के आने से क्या बदल जाएगा, और वो भी तब जब इनको पहले से ही पता है कि ये 29.18% शेयर्स NDTV के हाथ से 2009 में ही निकल गए थे। ये सिर्फ एक बैड डिसीजन डील थी जिसकी भरपाई इनके शेयर से पूरी की जा रही है, और कैसे की जा रही है वो भी समझते हैं। 2012 में वीपीसीएल की ओनरशिप बदल दी जाती है और वीपीसीएल की ओनरशिप जाती है next wave tele venture private limited के हाथों में, जिसका लिंक महेंद्र नाहटा से था। महेंद्र नाहटा जो कि रिलायंस जियो इंफोकॉम लिमिटेड के डायरेक्टर थे। अब हम आ जाते हैं करंट situation पे। अभी 23 अगस्त 2022 को ये जो company है next wave tele venture private limited, जो वीसीपीएल को ओन करती है, इसको अडानी ग्रुप की company एएमजी मीडिया नेटवर्क ने टेक ओवर कर लिया। वीसीपीएल लोन निकाल नहीं पाई आरआरपीआर से, तो अडानी ग्रुप ने आरआरपीआर के जो वारंट थे, जो कि 2009 में NDTV के फाउंडर प्रणय और radhika roy ने खुद साइन करके कहा था कि हमारे वारंट का यूज करके आप कभी भी शेयर्स ले सकते हैं, और अडानी ग्रुप ने वही किया, उनको ले लिया। At any time during the tender of the loan और thereafter without requiring any further act और deed on the part of the lender, ये एग्जैक्ट लाइन थी उस एग्रीमेंट की। NDTV के फाउंडर्स ने खुद इस एग्रीमेंट पे साइन किया था और इसी एग्रीमेंट में साफ-साफ लिखा था कि not required any prior consent of NDTV and और इट्स प्रमोटर्स, प्रमोटर्स यानी कि फाउंडर्स। तो इसमें SEBI भी कुछ ज्यादा नहीं कर सकती। टीवी 18 के साथ भी सेम कंडीशन हुई थी, जब उन्होंने मुकेश अंबानी से उधार लिया था और जब वो नहीं पैसे दे पाए थे तो उनको अपनी company के शेयर्स भी ट्रांसफर करने पड़े थे। अगर आप इसको थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे तो ये डील एक्चुअल में इनडायरेक्टली अंबानी और अडानी के बीच में हुई है। देखिए, वारंट यूज करके अब एएमजी मीडिया नेटवर्क, जो कि अडानी ग्रुप की company है, वो NDTV के 29.16% शेयर्स की मालिक बन जाती है। अब अडानी ग्रुप के पास 29.16% शेयर्स तो हैं, लेकिन अभी भी प्रणय और राधिका रॉय के जो टोटल शेयर्स हैं वो अडानी से ज्यादा हैं, जो कि 32% है। लेकिन अगर ऐसा है तो रॉयस परेशान क्यों है? देखिए, रॉयस की परेशानी का कारण दूसरा है। SEBI रेगुलेशन 2011 के तहत जब भी कोई company किसी company में 25% से ज्यादा शेयर्स लेती है, जैसे कि अडानी ग्रुप ने ndtv के शेयर्स लिए हैं 25% से ज्यादा, तो ऐसे केस में इनके पास एक ऑप्शन खुल जाता है जिसमें ये चाहें तो बाकी बचे हुए जितने भी शेयरहोल्डर्स हैं उनको पैसा ऑफर करके उनसे शेयर्स खरीद सकते हैं और अपने शेयर्स को 50% से ज्यादा कर सकते हैं और उस company के ओनर बन सकते हैं। और लड़ाई इसी चीज की हो रही है कि अडानी और रॉयज में से ओनर कौन बनेगा। ndtv के फाउंडर्स की मेन दिक्कत ये नहीं है कि अडानी ने इनके शेयर्स ले लिए हैं, इनके बारे में तो इनको पहले से ही पता था, 2009 में ही पता था कि किसी ना किसी के नाम तो ये company होनी है। इनकी मेन दिक्कत यह है कि अडानी ने अगर ऑफर देके 50% से ज्यादा शेयर्स ले लिए तो ndtv जो company रॉयस की है उसका कंट्रोल किसी और के पास चला जाएगा। अभी तक ndtv के सामने जो परेशानी आई थी वो पैसे की आई थी और काफी हद तक शेयर्स को इधर उधर करके इन्होंने संभाल भी लिया था, लेकिन इस बार बात ndtv की ओनरशिप पे आ गई है। और ऐसा नहीं है कि जो 50% से ज्यादा शेयर्स खरीदने का जो ऑप्शन है सिर्फ अडानी ग्रुप के पास ही है, ndtv के फाउंडर्स चाहें तो वो भी पैसा देके 50% से ज्यादा शेयर्स खरीद सकते हैं। राधिका और प्रणय रॉय के ऊपर SEBI की तरफ से 25 नवंबर 2022 तक बैन लगा हुआ है कि ये शेयर्स खरीद और बेच नहीं सकते। ये बैन इनके ऊपर 2020 में लगा था, इनसाइडर ट्रेडिंग के आरोप लगे थे, इनके ऊपर इंक्वायरी हुई थी SEBI की तरफ से और इनको बैन लगा दिया गया था। अब इसको लेकर 25 अगस्त को रॉयज ने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को लेटर लिखा था कि ये टेक ओवर सही नहीं है, क्योंकि अडानी ग्रुप तो शेयर्स खरीद और बेच सकता है और हमारे ऊपर बैन लगा हुआ है, तो हम कैसे टेक ओवर रोक पाएंगे? ना तो हम शेयर्स खरीद सकते हैं और ना ही हम बेच सकते हैं। अब मान लीजिए SEBI इनकी बात मान भी लेती है और रोक देती है अडानी को, उसके बाद भी अडानी ग्रुप के पास एक एडवांटेज है। मैंने आपको शुरू में बताया था कि ndtv में जो एलटीएस इन्वेस्टमेंट फंड नाम की जो company है उसके पास ndtv के 9.75 शेयर्स हैं और ऐसे ही विकासा इंडिया ईआईएफ के पास ndtv के 4.42% शेयर्स हैं। ये दोनों इंडिया के बाहर की कंपनियां हैं और इनका पैसा इंडिया के अंदर अडानी ग्रुप में काफी ज्यादा लगा हुआ है। 95% चांसेस हैं कि ये एलटीएस इस ओपन ऑफर में अडानी को अपने शेयर्स बेच देगी और अगर ऐसा होता है तो अडानी ग्रुप के पास 43% टोटल शेयर्स हो जाएंगे और बाकी के शेयर्स अडानी मार्केट से उठा के 50% से ज्यादा के ओनर बन सकते हैं। फिलहाल तो अडानी ग्रुप ने ndtv के शेयरहोल्डर्स को ऑफर दिया है, आप हमसे एक शेयर का दाम 294 रुपीस में ले लो और शेयर्स हमें दे दो, ताकि जो टोटल शेयर्स हैं अडानी ग्रुप के वो 55% से ऊपर हो जाएं। लेकिन जब से 294 रुपीस का अडानी ग्रुप ने शेयरहोल्डर्स को ऑफर दिया है, उसके बाद से शेयर मार्केट के अंदर ndtv के शेयर्स का दाम बढ़ता जा रहा है। मार्केट के अंदर न्यूज आते ही ndtv के शेयर्स लोग खरीदने लगे हैं और आज 30 अगस्त को इसका दाम 471 रुपीस के करीब पहुंच गया है। तो कोई भी अपना शेयर्स फिलहाल वाला जो अडानी का ऑफर है उसमें तो नहीं बेचेगा, लेकिन ऐसा बोला जा रहा है कि अडानी ग्रुप कुछ दिन वेट करेगा और फिर से अपने शेयर्स के दाम बढ़ाएगा। अब आप लोग एक चीज और सोच रहे होंगे कि अडानी ग्रुप ndtv को खरीदना क्यों चाहता है, क्या रीजन है कि ये जितने बड़े जाइंट्स हैं मीडिया इंडस्ट्री में क्यों घुसना चाहते हैं? रिलायंस भी नेटवर्क 18 के थ्रू कई न्यूज़ चैनल ओन करता है, अडानी भी शेयर्स खरीद रहा है न्यूज़ मीडिया कंपनी के। देखिए, ये जो बड़े बड़े नाम है, ये न्यूज़ एजेंसी में पैसा कमाने के लिए नहीं घुसते हैं। न्यूज़ मीडिया कंपनी एक तरह की पावर होती है जिसे बड़े बड़े ग्रुप नेगोशिएशन पावर की तरह यूज करते हैं जब अलग अलग गवर्नमेंट से डील करते हैं। अंबानी नेटवर्क 18 के थ्रू अलग अलग मीडिया कंपनी में घुस रहा है और इसको देख के अडानी ने भी एएमजी मीडिया नाम से कंपनी लास्ट ईयर खोल दी और इसका पर्पज ही यही था बनाने का कि मीडिया कंपनीज को एक्वायर करें और मीडिया बिजनेसेस में घुसें। इन्होंने द क्विंट नाम की वेबसाइट में भी शेयर्स खरीदे हैं करीब 49 परसेंट के। देखिए, जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चलती है कि ये गवर्नमेंट ने कराया है, अब सारे चैनल प्रो गवर्नमेंट हो जाएंगे, तो देखिए ऐसा मुझे लगता नहीं है। ये सिंपल एक बिजनेस की डील थी जिसकी वजह से उधार जो लिया था वो चुका नहीं पाए थे, उसकी वजह से शेयर्स ले लिए गए। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आप इसको देखोगे तो अडानी ग्रुप ndtv खरीद रहा है तो उसको बहुत अच्छे से पता है कि वो क्या खरीद रहा है। ndtv पे जो ऑडियंस है वो majority of them pro government नहीं है। अगर अडानी आके जबरदस्ती प्रो गवर्नमेंट बनाने की कोशिश भी करेगा तो उससे ndtv की ऑडियंस भक्त नहीं बन जाएगी, वो कहीं और चली जाएगी, चैनल छोड़ देगी और कोई और न्यूज़ देखेगी। तो जो कंपनी के शेयर्स खरीद रहा है वो भी ऐसा ब्लंडर नहीं करेगा, उसको भी नुकसान होगा। इस तरह की बड़ी डील्स, एक्विजिशंस और मर्जर अक्सर मार्केट में होते रहते हैं। अगर आपको भी स्टॉक मार्केट और इन्वेस्टमेंट इंटरेस्टिंग लगती है तो मैं आपको कुक्कू एफएम की बुक बीटिंग द स्ट्रीट के बारे में बताना चाहूंगा। ये बुक पीटर लिंच ने लिखी है, जो खुद बहुत जाने माने इन्वेस्टर रहे हैं। इस बुक में आपको उनकी जर्नी से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये बुक समरी hindi में अवेलेबल है, जिसको आप अपनी कन्वीनियंस से कभी भी और कहीं भी सुन सकते हैं। कोई बुक लेके बैठने की जरूरत नहीं है आपको। कुक्कू एफएम पे और भी अलग अलग जॉनर की ऑडियो बुक अवेलेबल है, जैसे कि बायोग्राफी, कॉमेडी, क्राइम, और ये इंडिया का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है। रिसेंटली इन्होंने एक मिलियन पेड सब्सक्राइबर पूरे किए हैं, मतलब बहुत ही ज्यादा लोग इनको पसंद कर रहे हैं, मतलब कि बहुत सारे लोग हैं जिनको इनकी ऑडियो बुक से फायदा हो रहा है। तो आप डाउनलोड करें कुक्कू एफएम और अपनी नॉलेज बढ़ाएं एक फन वे में। कुक्कू एफएम पे फर्स्ट 250 यूजर्स को मेरा कोड NR50 use करके मिलेगा 50% डिस्काउंट और थ्री नाइनटी नाइन रुपीज का जो सब्सक्रिप्शन है वो आप ले सकेंगे वन नाइनटी नाइन रुपीज में। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।